हाई गाइज जैसा कि आप जाने गए होंगे कि आज के इस वीडियो में हम बनाना शेक बनाने वाले हैं तो बनाना शेक एक बहुत ही जादा हेल्दी ऑप्शन है बढ़ते बच्चों के लिए या जो लोग एक्सरसाइज वगरा करते हैं उनके लिए भी और यह बहुत ही है वह भी जादा टेस्ती अज़िए बहुत होर्थ जादा वेस्टि इस धतंगा है वे जल्दी इस जादा अबची एक दूर में डाल दाल ढूसिए और इसके अंदर दो पके अग्राabod ki मैंको स्लैसी में कट करके इसके अंधर डाल दिएम और यहां पेमिन को यहां पर चाहें तो इलाइची पाउडर भी इसके अंडर यहां पर आड़ कर सकते हैं और इसके बाद इसके अंदर टीसपून शुगर आड़ कर देंगे यहनि कि चीनी you don't have to do that तो यहां पर आप अधियाद से ब्लंड करें आप इसके अंदर आप कर रहे हैं तो आप इसके अंदर चार से पांच बदाम को सोग कर लेे उसके बाद चील के इसके अंदर और 2 को की गिरिया और 2-3 कैशो भी इसके अंदर डाल सकते हैं तो यह हम रेगुलर बनाना शेक बना रहे हैं जो कोई भी पी सकता है जो डाइजेशन लेवल भी इससे बढ़ जाता है तो यह डाइजेस्ट करने में भी बहुत एजी है क्योंकि हम इसमें बहुत सारा ड्राइफरूट वगारा नहीं डाल रहे हैं यह देखें यहां पर मैंने दो गिलास दूर इसमें और एड़ कर दिया है क्योंकि यह जो बनाना शेक की रेसिपी है यह तीन लोगों को सर्फ होगी और बस इसे अच्छे से ब्लाइंड करें और इसे सर्फ करें और यह बहुत ही जादा टेस्टी पॉस्टिक हेल्दिक और ब सब्सक्राइब भी कर लें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी उपर से इसे पिस्ता से और बनाना से मैंने डेकुरेट किया है और थोड़ी से मैंने दो दो पीसी के उपर किशमिश के भी आड़ किये हैं तो गाइस मिलते हैं अपने न